नमस्ते बच्चो डेवी मॉयल पबलिक स्कूल सीता साउंगी इलर्निंग क्लास में मैं आपकी हिंदी टीचर कवीता फिर से आपका स्वागत करती हूँ बच्चो आज हम हमारी हिंदी कक्षा में पढ़ने जा रहे है कवीता बच्चो हम मोर यह कवीता पढ़ेंगे आईए बच्चो मोर के बारे में जानते हैं बच्चो आपको पता है मोर हमारा राष्ट्रिय पक्षी है और मोर को पक्षियों का राजा भी कहा जाता है आए बच्चों इस सुनदर सुनदर प्यारे प्यारे मोर की हम कविता पढ़ेंगे तो शुरू करें मोर हूँ मैं मोर हूँ सबसे सुनदर लगता हूँ सिर पर मेरे ताज है सुनदरता का राज है सिर पर मेरे ताज है सुन्दरता का राज है बादल देख खुश होता हूँ पिहू पिहू मैं करता हूँ बादल देख खुश होता हूँ पिहू पिहू मैं करता हूँ तो बच्चों कैसे लगी मोर यह कविता अच्छी है ना इस कविता को सुनकर आपको तो समझ में आ ही गया होगा कि मोर की आवाज किस प्रकार होती है क्या आप मुझे मोर की आवाज निकाल कर बताएंगे प्यूँ प्यूँ यह है ना मोर की आवाज तो बच्चों आशा है यह कविता आप घर में पढ़ेंगे और अच्छे स्वर में बोलेंगे दन्यवाद